हलो दोस्तो वल्कम बैक टो और चैनल ऑल इन वन कार्स आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि डैटसन रेडिगो में स्टूरेज पेसे कहा कहा है कितनी जगह है गाडी में अलग-अलग चीज़े रखने के लिए और बेटने के स्पेस के बारे में भी आज हम आपको बताएंग तो दोस्तो लेफ्ट हैंड साइड से शुरू करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे यह बहुत बड़ी एक स्टूरेज पेसे जहाँ पे आप वन लिटर की बॉटल या फिर आपके डॉकुमेंट्स फाइल यहाँ पे आप रख सकते हैं इसके नीचे ही आपको एक गलब बॉक्स है और और यह कूल भी नहीं है यह नार्मल गलब बॉक्स है इसमें कूलिंग फैसिलिट आपको नहीं मिलेगी उसके बाद सेंटर कंसोल के नीचे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपका मोबाइल या फिर वालेट रखने के लिए यहाँ पे स्पेस दी देखेंगे तो यहाँ पर भी चोटी सी स्टोरेज पेस दी है जहाँ पर आपका वालेट यहाँ पर आ सकता है या फिर टोल प्लाजास की जो परचिया होती है वो भी आप वहाँ पर रख सकते हो उसके बाद अगर हैंडब्रेक के आप नीचे देखोगे तो यहाँ पर भी चोटी स्टोरेज पेस दी हुई है देखिए यह दिख सकते हैं आपको इसमें भी आप अलग-अलग कीज की चेंस वह इगरा यहाँ पर आप इसमें रख सकते हो अगर ड्राइवर सीट की सिटिंग पोजिशन की स्पेस की बात करें तो काफी अच्छी स्पेस है मेरी हाइट लगबग 5-9 इंचेस है और फिर भी मैं देखिए बहुत सारा लेगरूम मिलता है यह देखिए बहुत जादा लेगरूम है और बहुत ही बड़िया हेडरूम भी आपको मिलता है तो सिटिंग पोजिशन के मामले में भी कोई दिक्कत नहीं है रेडिगों में पीछे की सीट इस पर भी देख सकते है आप बहुत अच्छी जगह है और हलाकि यह जो सीट है आगे वाली है हमने काफी पीछे सेट करके रखिए फिर भी काफी जगह पीछे बचती है इसके बाद आपको डोर्स में भी स्पेस मिलती है यहाँ पर आप मैगजिन पेपर्स वेगरा रख सक रियर डोर्स में आपको सिर्फ यहाँ पे कॉइंस वेगर रखने के लिए जगह मिलेगी नीचे आपको कुछ नहीं मिलेगा बॉटर होल्डर वेगरा कुछ नहीं मिलेगा और पीछे जो है दो सो बाइस लिटर का बूट आपको मिलता है यह डैटसन डेटी को के जिनियन सी की बारे में आप मैं आपको बताना चाहता था तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर करना ज़रूर कीजिए और चैनल पर अगर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्रेब करना ना बूलिए